Hello dear learners, so आज हम बात करेंगे Human cell के बारे में। तो सबसे पहले इसका डेफिनेशन देख लेते हैं। डेफिनेशन क्या है? The cell is the smallest structural and functional unit of body. किसी भी बॉडी, यानी यहाँ सिर्फ ह्यूमन बॉडी के बारे में बात करेंगे, ह्यूमन बॉडी का स्ट्रक्चर को बनाने वाला और फंक्शनल सबसे छोटा जो यूनिट होता है उसी को हम सेल कहते हैं। तो एक सेल में डिफरेंट टाइप्स के चीज़ें रहते हैं, देखते हैं क्या क्या कंपोनेंट रहते हैं human different components of cell. तो एक सेल को हम अगर दो पार्ट्स में डिवाइड कर दे, एक न्यूक्लियस और एक साइटोप्लाज्म में। तो न्यूक्लियस जो सेंटर में रहते हैं सेल के, तो न्यूक्लियस में क्या क्या रहता है? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन रहता है और डीएनए, न्यूक्लियोलाई, न्यूक्लियोप्लाज्म, क्रोमेटिन। और एक हो गया साइटोप्लाज्म, इसको दो पार्ट में डिवाइड किया, साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स और साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन, सेल मेम्ब्रेन या फिर इसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी कहते हैं। ऑर्गेनल्स, साइटोप्लाज्मिक ऑर्गेनल्स में क्या क्या रह, रहेगा? एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये भी दो टाइप का होगा, एक स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक हो जाए हो जाएगा राफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। फिर हो गया ribosomes, Golgi complex, Golgi body भी कहते हैं, गोल्गी एपार्टस भी कहते हैं, mitochondria, lysosome, centriole and centrosome, microtubules, microsomes. So ये सब चीज़ें एक सेल के अंदर पाए जाते हैं। अब अब हम देखेंगे एक सेल का डायग्राम। सो गाइस, ये हो गया हमारा एक सिंपल Human cell. तो यहाँ पे आप देख देख पा रहे हैं कि ये जो है सेल का, ये इसको न्यूक्लियस कहते हैं और इसका जो मेम्ब्रेन है उनको न्यूक्लियर मेम्ब्रेन कहते हैं। और यहीं पे जेनेटिक मटेरियल जैसे कि डीएनए, आरएनए, न्यूक्लियोलाई, इसके अंदर जो सेंटर होते हैं न्यूक्लियस के अंदर सेमी सरफेस स्ट्रक्चर के, इसको न्यूक्लियोलाई न्यूक्लियोलास भी कहते हैं और इसके प्लूरल फॉर्म न्यूक्लियोलाई। यहाँ पे डीएनए रहता है, आरएनए भी रहते हैं और भी बहुत सारे चीज़ें यहाँ पे रहते हैं। लार्जेस्ट एरिया ये है। और ये जो आप बाकी एरिया देख रहे हैं सेल का, इसको कहते हैं साइटोप्लाज्म। ठीक है, साइटोप्लाज्म एक फ्लूइड सब्सटेंस है। इसके ऊपर बाकी जितने भी ऑर्गेनल्स है ये सब फ्लोट करते रहते हैं, जैसे कि हो गया माइटोकॉन्ड्रिया, ये हो गया माइटोकॉन्ड्रिया। तो माइटोकॉन्ड्रिया ये एटीपी प्रोड्यूस करते हैं, यानी सेल को तरह तरह के एक्टिविटीज़ के लिए जितना एनर्जी चाहिए ये सब एनर्जी ये माइटोकॉन्ड्रिया प्रोड्यूस करते देते हैं।
इसको पावर हाउस भी आ, कहा जाता है। और ये हो गया राइबोसोम, ये प्रोटीन सिंथेसाइज करते हैं। और ये हो गया लाइसोसोम्स, कोई चीज़ अगर किसी का डेथ हो जाए यहाँ पे तो उसको ये ख़त्म कर देते हैं लाइसोसोम। और ये हो गया गोल्गी बॉडीज़, ये भी यही काम करते हैं, मतलब प्रोटीन को सिंथेसाइज करने में। और ये हो गया राफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। मैंने कहा था कि एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम दो टाइप के होते हैं, एक हो गया स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक हो गया राफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो राफ इसलिए है क्योंकि इसके बाउंड्री में राइबोसोम्स अटैच अटैच रहते हैं, इसलिए इसका सरफेस एरिया राफ है, उसी वजह से इसको राफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम कहते हैं। और राफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम न्यूक्लियस के आ, साथ कनेक्टेड रहते हैं और ये प्रोटीन जो सिंथेसाइज प्रोटीन है इसको मतलब कैरी करते हैं, जहाँ पे ज़रूरत पड़ती है वहाँ पे देते हैं। और ये वो न्यूक्लियस तो हो गया, और ये हो गया सेंट्रियोल्स और सेंट्रोसोम्स। तो यही था basic anatomy of human cell. तो आशा करता हूँ आप लोगों को समझ में आया। तो हम मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही, बाय, टेक केयर।